दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन के जीमेल आईडी का password भूल गए हो और आप उसे पता करना चाहते हो कि मेरे फ़ोन की जीमेल आईडी का password क्या था, तो भाई इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से सिर्फ दो मिनट के अंदर अपने फ़ोन के जीमेल आईडी का password पता कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, उसके लिए आपको कोई भी फ़ोन नंबर, कोई भी ओटीपी की जरूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ जो मैं आपको सेटिंग बताऊंगा उस सेटिंग्स को आपको अपने फ़ोन के अंदर फॉलो करना होगा। उसके बाद आप अपने किसी भी जीमेल आईडी का password पता कर सकते हैं, चाहे वो आपका जीमेल आईडी पुराना हो चाहे नया हो चाहे किसी भी फोन का हो, आप अपने फोन के अंदर ही जीमेल आईडी का password पता कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ आपको अपने फोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम स्टे करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने किसी भी फोन के अंदर जीमेल आईडी का password कैसे पता कर सकते हो, वो भी बिना कोई फोन नंबर, बिना कोई ओटीपी का। चाहे आपका जीमेल पुराना हो चाहे नया हो, आप दो मिनट के अंदर अपने जीमेल आईडी का password पता कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको दो तरीका बताऊंगा। अगर पहला तरीका आपके फोन में काम नहीं करेगा तो जो दूसरा तरीका होगा वो डेफिनेटली आपके फोन में काम करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फोन के अंदर जो जीमेल आईडी होता है ना, जीमेल एप्लीकेशन, डायरेक्टली आपको अपने फोन के अंदर ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको प्रोफाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इस प्रोफाइल पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद आपके फोन में जितने भी जीमेल होंगे वो सारा यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। लेकिन जिस जीमेल का आपको password चाहिए डायरेक्टली सबसे पहले उसे यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको मैनेज your Google account का एक ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। इसके अंदर आएगा तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप थोड़ा राइट में स्लाइड करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सिक्योरिटी के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको पासवर्ड मैनेजर के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपके फोन में जितने भी अकाउंट होंगे वो सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, वो सारा अकाउंट आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और सारे का password आप यहाँ पर पता कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जीमेल का password कैसे पता करें, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको एडोब डॉट कॉम के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। या फिर अगर आपके फोन में गूगल होगा तो यहाँ पर आपको गूगल डॉट कॉम देखने को मिलेगा। यहाँ पर दो नाम से होता है, एडोब डॉट कॉम या फिर गूगल डॉट कॉम। तो आप अपने फोन में देख लीजिए कि आपके फोन में किस नाम से है, ठीक है। तो डायरेक्टली हम इसके अंदर आ जाते हैं। इसके अंदर आने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर पैटर्न डालना होगा। जो आपके फोन का मेन पैटर्न होता है ना, जिससे कि आप अपने फोन को अनलॉक करते हैं, वो यहाँ पर आपको डालना है। या फिर आपको अपने फोन का फिंगरप्रिंट यूज करना है। अगर आपके फोन में फिंगरप्रिंट सेंसर होगा तो यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम पैटर्न ओपन करते हैं। डायरेक्टली हम यहाँ से अपने फोन में पैटर्न डाल देते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जीमेल देखने को मिल जाएगा और नीचे में उसका आपको पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। अगर आपको पासवर्ड को देखना है तो यहाँ पर आपको एक आई बटन मिलेगा, यहाँ पर देख सकते हैं, इस आई बटन पे आप टैप करोगे तो जो पासवर्ड है ना वो यहाँ पर शो हो जाएगा और यहाँ से आप उसे देख सकते हैं। या फिर अगर आपको डायरेक्टली कॉपी करना है तो यहाँ पर आपको कॉपी करने का भी ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप कॉपी भी कर सकते हैं। तो ये हो गया पहला तरीका जिससे कि आप अपने फ़ोन के जीमेल आईडी का पासवर्ड पता कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में ये तरीका काम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ जाना है। हम सभी के फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम होता है क्रोम ब्राउजर, जो कि हम सभी के फ़ोन के अंदर होता है और पर डे हम इसे अपने फ़ोन में यूज भी करते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको थ्री लाइन का थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इस थ्री डॉट पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है और यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है पासवर्ड। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको पासवर्ड के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं जितने भी आपके फोन में अकाउंट होंगे वो सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन आपको ये जो जीमेल आईडी का जो पासवर्ड है वो कहाँ देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोन का जीमेल आईडी यहाँ पर शो कर रहा है और एडोब डॉट कॉम यहाँ पर है, देख सकते हैं। डायरेक्टली हम इसके अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यूजर नेम है, जो मेरा जीमेल है वो यहाँ पर शो कर दिया और नीचे उसका जो पासवर्ड है वो यहाँ पर शो कर दिया। अगर आपको इस पासवर्ड को देखना है तो यहाँ पर जो आई बटन है ना, इस आई बटन पर आप टैप करोगे तो इस पासवर्ड को आप देख सकते हो। अगर आपको कॉपी करना है तो यहाँ से आप कॉपी कर सकते हो। तो ये दो तरीका से आप अपने फोन के जीमेल आईडी का पासवर्ड पता कर सकते हो, चाहे आपका जीमेल पुराना हो चाहे नया हो, सिर्फ दो मिनट आपको टाइम लगेगा। तो इसी तरीके से आप अपने किसी भी जीमेल आईडी का पासवर्ड पता कर सकते हो और उस पासवर्ड को आप चेंज करना होगा तो चेंज भी कर सकते हो। उसके लिए आपको कोई भी फोन नंबर, कोई भी ओटीपी की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो ये सेटिंग्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित हो तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।